हे गाइस, मैं सुमित को फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आपका HotelManagementHelper YouTube channel पे। सो गाइस, अभी के इस वीडियो में हम लोग पूरा डिटेल से समझने वाले हैं NchmCounselling2021 के फाइनल राउंड का जो काउंसलिंग है उसका पूरा प्रोसेस समझेंगे इसमें, और अभी जानेंगे कि किस तरह से रजिस्ट्रेशन करना है थर्ड राउंड के लिए, फाइनल राउंड के लिए किस तरह से रजिस्ट्रेशन करना है, वो विद डेमो यहाँ पे हम लोग देखने वाले हैं। अब इस फाइनल राउंड की काउंसलिंग प्रोसेस को करने के लिए सबसे पहले हम लोगों ने NchmCounselling2021 के ऑफिशियल वेबसाइट पे आ जाना है। इस वेबसाइट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जैसे आप उस लिंक पे क्लिक करते हो आपके सामने इस तरह का एक इंटरफेस ओपन होकर के आ जाता है। अब यहाँ पे जो ये final round of counselling registration and choice filling या modification of B S C H H A दिख रहा है, इस पर सिंपली हम लोगों ने क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करते हो आपके सामने में यहाँ पे ये ऑप्शन आ जाता है। अब इस इंटरफेस में आप देख लोगे आपको यहाँ पे रोल नंबर और पासवर्ड देने के बाद साइन इन का भी ऑप्शन है और साथ ही नीचे न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन का भी ऑप्शन है। यहाँ पे अभी कुछ स्टूडेंट्स कंफ्यूज हो रहे हैं इस चीज़ को लेकर के कि वो न्यू रजिस्ट्रेशन करेंगे या फिर सिंपली साइन इन करेंगे, क्योंकि जैसा कि हम सभी को पता है फाइनल राउंड का जो काउंसलिंग प्रोसेस होता है इसमें फोर्टी थाउजेंड जो सीट एक्सेप्टेंस फी है उसको पहले ले लिया जाता है और जो रजिस्ट्रेशन होता है हमारा थर्ड राउंड के लिए, फाइनल राउंड के लिए, यहाँ पे फिर से करना पड़ता है। सारा प्रोसेस वैसे होता है जिस तरह से फर्स्ट राउंड में होता है। हम लोगों का फर्स्ट राउंड में भी हम लोगों ने पहले रजिस्ट्रेशन किया था, फिर चॉइस फिलिंग किया था, लेकिन यहाँ फाइनल राउंड में एक चीज़ चेंज हो जाता है। यहाँ पे रजिस्ट्रेशन तो हम लोगों को सेम ही करना होता है एज is it जिस तरह से फर्स्ट राउंड में करते हैं, लेकिन यहाँ पे पेमेंट जो है वो हम लोगों को पहले करना होता है। मतलब जैसे ही आप यहाँ पे रजिस्ट्रेशन कर लेते हो, पर्सनल प्रोफाइल फिल कर लेते हो, उसके बाद फिर आपको फ़ी पे करना होता है, देन हम लोग चॉइस फिलिंग के ऑप्शन तक जाते हैं। लेकिन फर्स्ट राउंड में क्या होता था कि पहले आपको जब तक सीट अलॉटमेंट नहीं होता था तब तक आपके पास पेमेंट का ऑप्शन आता ही नहीं था, तो एक बेनिफिट यही था वहाँ। अब देखो यहाँ पे सिंपली साइन इन उन सभी स्टूडेंट्स को करना है जिन्होंने बाकी सारा प्रोसेस पहले कर लिया हुआ है, मतलब जो जिसने फर्स्ट राउंड में रजिस्ट्रेशन अपना कर लिया था और बाकी सारा प्रोसेस कर लिया है, तो वैसे स्टूडेंट यहाँ पे सिर्फ अपना साइन इन करके आएगा प्रोसेस करेंगे। और न्यू रजिस्ट्रेशन उन सभी को करना है, न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन वो सभी स्टूडेंट करेंगे जिन्होंने अभी तक, जिन्होंने अभी NchmCounselling registration नहीं किया था, अपने आप को रजिस्टर नहीं किया था, वैसे स्टूडेंट, या फिर जिन्होंने विड्रॉ भी कर दिया है, या फिर जो मतलब एब्सेंट थे अभी से लेके ऊपर के पूरा प्रोसेस तक, तो वैसे स्टूडेंट इस आ, अभी यहाँ पे न्यू कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन करके अपना आए का प्रोसेस कर सकते हैं और अपने डिज़ायर कॉलेज में एडमिशन ले सकते हैं। देखो एक चीज़ मैं बता दूँ, बहुत सारे स्टूडेंट यहाँ पे ये घबराए हुए हैं कि मेरे कॉलेज में मेरे कैटेगरी के अकॉर्डिंग मात्र दस सीट है, बारह सीट है, नौ सीट है, तो इस चीज़ से कभी भी मत घबराना। वो जो वैकेंसी वाला जो दिया जाता है ना, उससे डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप लोग बेफिजूल का डरते हो, डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर वहाँ पे दो सीट दिया हुआ है, मान लेते पाँच सीट दिया गया है आपके कैटेगरी के अकॉर्डिंग आपके डिज़ायर कॉलेज में, तो क्या आप उसको फिल नहीं करोगे, उसको वैसे ही छोड़ दोगे?
उसको देख करके अपने माइंड के ऊपर प्रेशर मत लो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। जो आपका काम है अपने काम पे फोकस करो, आगे का प्रोसेस है करना आप वो करो, Finalroundcounselling को अच्छे तरीके से बेहतरीन तरीके से करो। तो अभी मेरे पास जिस स्टूडेंट का ये आईडी है इसने अभी तक Registration नहीं किया था, तो अभी यहाँ पे हम लोग न्यू कैंडिडेट Registration से स्टार्ट करेंगे और जिन्होंने इससे पहले Registration कर लिया है आप सिंपली यहाँ पे रोल नंबर और पासवर्ड दे करके साइन इन करोगे। तो हम कर लेते हैं न्यू कैंडिडेट Registration पे क्लिक। जैसे यहाँ पे आप क्लिक करते हो आपके सामने में इस तरह का एक इंटरफेस ओपन होकर के आ जाएगा। यहाँ पे कैंडिडेट कंसेंट में आप इसको पढ़ लोगे, ध्यान से पढ़ लेना, मैंने पढ़ लिया है, उतना भी समझाऊंगा, वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, आप इसको पढ़ के समझ लेना। और नीचे I agree पे सिंपली क्लिक कर देना है। तो यहाँ इसको पढ़ने के बाद प्रॉपर तरीके से I agree पे क्लिक करते हैं। जैसे ही आप I agree करोगे आपके सामने में न्यू कैंडिडेट Registration का जो ऑप्शन है वो ओपन होकर के आ जाता है। अब यहाँ पे सिंपली आपको आपका roll number, application number, candidate name, father's name, date of birth, उसके बाद सिक्योरिटी पिन जो है नीचे में दिया गया है उसको डालने के बाद सिंपली सबमिट कर देना है। ध्यान से आप जो भी इसमें फिल करोगे एक एक स्पेलिंग मिला करके रखना, क्योंकि यहाँ पे जो आप डालोगे फाइनल अलॉटमेंट लेटर में आपका वही निकल के आएगा। तो इसको बारीकी से और बेहतरीन तरीके से इसको फिल करके सबमिट करें। अब यहाँ सबमिट करते ही आपके सामने में आपको आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और चूज़ your password बोल रहा है। तो मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आप अपना फिल कर दोगे। Then आप जो भी पासवर्ड यहाँ पे अपना लगाना चाहते हो वो पासवर्ड आप डाल देना यहाँ पे। Password and security pin fill करने के बाद सिंपली नीचे फाइनल सबमिट फॉर Registration पे क्लिक कर देना है। फाइनल सबमिट करते ही आपके सामने में कुछ इस तरह का एक इंटरफेस ओपन होकर के आ जाता है। अब यहाँ पे आपको आपका एप्लीकेशन फॉर्म जो है उसको फिल करना है। तो सिंपली यहाँ नीचे में जो एप्लीकेशन फॉर्म दिया गया उस पर क्लिक कर देते हैं। जैसे आप क्लिक करोगे आपके सामने में आपका एप्लीकेशन फॉर्म ओपन होकर के आ जाता है। अब यहाँ पे एक चीज़ ज़रा ध्यान से समझो, यहाँ पे आपको आपका जेंडर या फिर आपका कैटेगरी अगर आप चेंज करना चाहते हो तो वो आप कर सकते हो, क्योंकि बहुत से स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनका कैटेगरी, जिनको कैटेगरी चेंज करना पड़ता है। जैसे अगर उन्होंने पहले जनरल में दे दिया था, अब उनका ई डब्ल्यू एस सर्टिफिकेट आ गया है, तो अगर आप जनरल से ई डब्ल्यू एस में चेंज करना चाहते हो तो वो वो यहाँ से कर सकते हो। यहाँ पे आप देख लो, यहाँ पे आपको कैटेगरी चेंज करने का भी ऑप्शन दिया गया है। ध्यान रहे, जिस भी कैटेगरी में आप चेंज कर रहे हो उस कैटेगरी का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, नहीं तो आपका सीट कैंसिल हो जाएगा। तो यहाँ अगर आप चेंज करना चाहते हो चेंज कर लो, नहीं तो वैसे ही छोड़ करके सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। जैसे आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करते हो then आपके सामने में एक और इंटरफेस ओपन होकर के आ जाता है। अब यहाँ पे आपको आपका टेन प्लस टू का मार्क्स डिटेल देना है। तो आपका पासिंग स्टेटस क्या है आप वो डाल दोगे, पासिंग ईयर कौन सा है वो डाल दोगे, रिजल्ट मोड में किस तरह से, मतलब अगर परसेंटेज है तो परसेंटेज डाल दोगे, और then ये सब कुछ फिल करने के बाद आपको फिर से यहाँ सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे आपके पास आपका कॉन्टैक्ट डिटेल का ऑप्शन ओपन होकर के आ जाता है। यहाँ पे आपको आपका एड्रेस फिल करना है, अपने आधार कार्ड के अकॉर्डिंगली अपना एड्रेस दे देना, सिंपल है।
इसको अच्छे से फिल कर देना। और नीचे आप ध्यान से देख लोगे परमानेंट एड्रेस है और यहाँ कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस है। अगर आपका दोनों एड्रेस एक ही है तो कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस फिल करने के बाद नीचे सेम एज कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस जो है उस पर आप क्लिक कर दोगे तो आपका काम वहाँ से भी हो जाएगा। ईजी है, इसको अपने से भी आप खुद से भी कर सकते हो। और इनको फिल करने के बाद भी आप आगे जो है सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देना। सुन लो, अगर किसी को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है फिल करने में तो आप अपने नज़दीकी साइबर कैफ़े में जा करके भी ये सारा प्रोसेस कर सकते हो। वैसे मेरे को नहीं लगता कि इस वीडियो को ध्यान से समझने और देखने के बाद आपको साइबर कैफ़े जाने का भी ज़रूरत पड़ेगा। अब इसको सेव करने के बाद एक फाइनल प्रीव्यू आपके सामने में निकल के आएगा। जब आप फाइनल सबमिट करोगे उससे पहले ये पूरा प्रीव्यू रहेगा यहाँ पे कि आपका जो भी डिटेल्स यहाँ पे दिया गया वो सब सही है या नहीं है। अगर कुछ यहाँ पे गलत है तो आप इसको अभी भी चेंज कर सकते हो। अगर आपका सब कुछ सही है then इसको फाइनल सबमिट पे क्लिक कर देना। अब यहाँ पे आपका जो Registration प्रोसेस है थर्ड एंड Final Round का, वो प्रोसेस हो चुका है। अब जो नेक्स्ट स्टेप है वो है यहाँ पे 40,000 जो फी है हमारा सीट एक्सेप्टेंस फ़ी, उसको पे करना। अभी के इस वीडियो में हम लोग रखेंगे यहीं तक। नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे कि 40,000 जो सीट एक्सेप्टेंस फ़ी है उसको कैसे पे करना है, फिर Choice Filling कैसे करना है, चॉइस लॉकिंग कैसे होना है, उसके फिर सीट अलॉटमेंट रिजल्ट आएगा और बाकी सारी प्रोसेस जो है आगे का वो कैसे करना है, ये सब कुछ आगे की वीडियो में जानेंगे। अभी के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर करो, क्योंकि सब्सक्राइबर बिल्कुल भी नहीं बढ़ रहे, पता नहीं क्यों। और INSTAGRAM पे फॉलो नहीं किया तो INSTAGRAM पे फॉलो करो। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।